नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
वैक्सीन पर राजनीति शुरू। कोरोना का वैक्सीन अभी तैयार भी नहीं हुआ है, लेकिन उस पर राजनीति शुरू हो गई है। बता दें कि भाजपा ने बिहार विधानसभा चुनाव के लिए अपना घोषणा पत्र जारी किया तो उसमें यह कहा कि बिहारवासियों को भाजपा की सरकार वैक्सीन मुफ्त उपलब्ध कराएगी। इसी क्रम में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ट्वीट करके घोषणा की है कि देश में कोरोना वायरस का वैक्सीन बनने का काम तेजी से चल रहा है। जैसे ही वैक्सीन का निर्माण हुआ, राज्य के लोगों को सरकार मुफ्त वैक्सीन उपलब्ध कराएगी। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर सक्रिय हो चुका है। अगले 24 घंटे के दौरान लो प्रेशर के डीप डिप्रेशन में बदलने का अनुमान है, जिससे झारखंड में बारिश के आसार हैं। झारखंड में वैक्सीनेशन की तैयारी शुरू। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा देश के सभी लोगों तक कोरोना की वैक्सीन पहुंचाने की घोषणा के बाद झारखंड की राजधानी रांची में भी इसकी तैयारी शुरू हो गई है। बता दें कि गुरुवार को राजधानी रांची में उपायुक्त छवि रंजन ने इस संबंध में एक महत्वपूर्ण बैठक की। उन्होंने बताया कि कोविड 19 वैक्सीनेशन के लिए स्वास्थ्य कर्मियों का डेटाबेस तैयार किया जाएगा। रांची समाहरणालय में आयोजित बैठक में उपायुक्त छवि रंजन ने होटल एसोसिएशन और इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के प्रतिनिधियों को कोविड 19 वैक्सीनेशन के संबंध में डॉक्टरों, स्वास्थ्य कर्मियों का डेटाबेस तैयार करने के निर्देश दिए। कोरोना निगेटिव होने पर भी निगरानी होगी। राज्य के छह अस्पतालों में पोस्ट कोविड केयर सेंटर खुलेंगे। कोरोना संक्रमण को मात दे चुके लोगों की बाद में होने वाली परेशानियों को दूर करने के लिए राज्य में छह पोस्ट कोविड केयर सेंटर खोले जा रहे हैं। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव डॉक्टर नितिन कुलकर्णी ने आदेश जारी कर दिया है। श्री कुलकर्णी ने कहा है कि सभी पीसीसीसीसी में कोरोना से ठीक हुए मरीजों की परेशानियों के प्रबंधन, फॉलोअप व परामर्श की व्यवस्था सुनिश्चित की जाएगी। बता दें कि प्रारंभिक चरण में राज्य के छह अस्पतालों में post covid care and council centre बनाए जाएंगे। इनमें Ranchi RIMS, Jamshedpur, Bokaro, Dhanbad central hospital Dhanbad और हजारीबाग शामिल है। शिक्षा मंत्री की सेहत में सुधार, फेफड़ों को छोड़ सारे रिपोर्ट नॉर्मल। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की सेहत में काफी सुधार है। फेफड़े के संक्रमण को छोड़कर उनकी सारी रिपोर्ट नॉर्मल है। फेफड़े को ठीक होने में अभी थोड़ा वक्त लगेगा। उनका फेफड़ा बुरी तरह डैमेज हो चुका है, इसलिए उन्हें डीपली बेहोश करके रांची से चेन्नई ले जाया गया था। एक सप्ताह के बाद फेफड़े भी काम करने लगेंगे, ऐसे चेन्नई स्थित एमजीएम हॉस्पिटल के डॉक्टरों का कहना है। 8 नवंबर से इंटर स्टेट बसों को चलाने की मिली मंजूरी। कोरोना वायरस संक्रमण के कारण झारखंड में अब तक बंद रहे इंटर स्टेट बसों के परिचालन को हरी झंडी मिल गई है। इससे आगामी 8 नवंबर 2020 से दूसरे राज्यों के लिए झारखंड से बसों का चलना शुरू हो जाएगा। बता दें कि इस दौरान राज्य में बाहर से आने वालों के लिए होम क्वारंटीन की बाध्यता भी खत्म कर दी गई है। इसकी जगह सेल्फ मॉनिटरिंग की सलाह दी गई है।
एक नवंबर से जिम बार खुलेंगे, चौदह दिन के होम क्वारंटीन में भी छूट। सरकार ने त्योहारी सीजन में लोगों को कंटेनमेंट जोन से बाहर शर्तों के साथ बड़ी छूट दी है। एक नवंबर से जिम और बार खुल सकेंगे, जबकि आठ नवंबर से अंतर्राज्यीय बसों के संचालन की अनुमति भी दे दी गई है। दूसरी ओर तत्काल प्रभाव से दूसरे राज्य से झारखंड वापस आने वाले को चौदह दिन के होम क्वारंटीन से भी छूट दी गई है। हालाँकि उन्हें चौदह दिन तक संक्रमण के लक्षण पर खुद ध्यान देना होगा। सरकार के नई गाइडलाइन के अनुसार ये तीन गतिविधियां पर अभी भी प्रतिबंध है। किसी भी प्रकार के जुलूस, मेला, प्रदर्शनी, दर्शकों के साथ खेल गतिविधियां, स्कूल, कॉलेज, शैक्षणिक गतिविधियां, प्रशिक्षण, कोचिंग संस्थान, सिनेमा हॉल, स्विमिंग पूल और इंटरटेनमेंट पार्क बंद रहेंगे। जे टेट उत्तीर्ण अभ्यर्थियों ने तोड़ा अनशन। आठ अक्टूबर से मोराबादी बापू वाटिका में अनशन पर बैठे जेटेट अभ्यर्थियों की वार्ता गुरुवार को प्रोजेक्ट भवन में मुख्य सचिव एवं शिक्षा सचिव के साथ हुई। बता दें कि वार्ता में जेटेट अभ्यर्थियों की मांगों पर विस्तार से चर्चा की गई। मुख्य सचिव ने आश्वासन दिया कि शीघ्र ही सभी जिला से रिक्तियां मंगाकर रोस्टर तैयार कर जेटेट दो हज़ार सोलह उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जाएगी। इस आश्वासन के साथ अनशन पर बैठे जेटेट अभ्यर्थियों को रांची उपायुक्त छवि रंजन ने जूस पिलाकर अनशन तोड़वाया। सरकार का अलर्ट, त्योहार के दौरान बढ़ा खतरा, हो जाए सतर्क। कोविड 19 के संक्रमण के बीच लॉकडाउन में रियायतें दी जा रही है। त्योहार के मौसम को देखते हुए झारखंड सरकार ने भी कई छूट दी है। आशंका व्यक्त की जा रही है कि त्योहारों के दौरान कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर चल सकती है। लिहाजा राज्य सरकार ने सभी जिला के उपायुक्तों को इस बाबत दिशा निर्देश जारी कर दिया है। दुर्गा पूजा के मद्देनजर राज्य सरकार ने एसओपी का सख्ती से पालन करने का निर्देश जारी किया है। दुर्गा पूजा और दशहरा पर तीन दिन की छुट्टी। झारखंड के सरकारी कार्यालयों में कार्यरत कर्मचारियों को दुर्गा पूजा और दशहरा पर एक साथ तीन दिन की छुट्टी मिल रही है। पहले दो दिन की छुट्टी 24 और 25 अक्टूबर 2020 की घोषित थी, जिसे कार्मिक प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग ने संशोधित करते हुए 26 अक्टूबर 2020 तक कर दी है। झारखंड में पाँच सौ उनचास नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से एक सौ इक्यावन, बोकारो अड़तालीस, देवघर बत्तीस, धनबाद साठ, दुमका ग्यारह, पूर्वी सिंहभूम तैंतीस, गढ़वा पाँच, गिरिडीह एक, गोड्डा पाँच, गुमला बाईस, हजारीबाग आठ, जामताड़ा सोलह, खूंटी सोलह, कोडरमा तीन, लातेहार चौदह, पाकुड़ व लोहरदगा से छः छः, पलामू सत्ताईस, रामगढ़ चार, साहेबगंज दो, सरायकेला दस, सिमडेगा आठ व पश्चिमी सिंहभूम से इकसठ मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या अंठानवे हज़ार छः सौ दस है, जबकि इक्यानवे हज़ार छः सौ उनतीस लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ उनसठ की मृत्यु। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या सतहत्तर लाख उनसठ हज़ार छः सौ चालीस है, जबकि उनहत्तर लाख छियालीस हज़ार तीन सौ पच्चीस लोग स्वस्थ हुए और एक लाख सत्रह हज़ार तीन सौ छत्तीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस चौवन हज़ार दो सौ अठारह मिले हैं, जबकि चौहत्तर हज़ार दो सौ चौदह लोग स्वस्थ भी हुए हैं।
झारखंड में गुरुवार को आठ की मौत हुई है, जो रांची से चार, बोकारो से दो, धनबाद से एक व कोडरमा से एक की मौत हुई है। गुरुवार को 625 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। राज्य में इकसठ सौ बाईस कुल एक्टिव केस हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं। रांची उन्नीस सौ अंठानवे, पूर्वी सिंहभूम तेरह सौ तेईस, बोकारो तीन सौ चौदह, चतरा छप्पन, देवघर एक सौ बीस, धनबाद चार सौ सत्रह, दुमका एक सौ सात, गढ़वा चौंसठ, गिरिडीह अड़सठ, गोड्डा छियालीस, गुमला एक सौ छप्पन, हजारीबाग एक सौ चालीस, जामताड़ा एक सौ नौ, खूंटी एक सौ तैंतालीस, कोडरमा एक सौ सैंतीस, लातेहार इकसठ, लोहरदगा पैंसठ, पाकुड़ पचास, पलामू बावन, रामगढ़ एक सौ पच्चीस, साहेबगंज पचास, सरायकेला दो सौ उनहत्तर, सिमडेगा एक सौ पंद्रह, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ सैंतीस हैं। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता रघुवर दास ने राज्य की सत्तारूढ़ पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा एवं उसके मुखिया के परिवार पर करारा हमला किया। विधानसभा में तब की मुख्य विपक्षी पार्टी को मिर्ची लगी कहने वाले तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुवर दास ने फिर कहा, मिर्ची लगी। भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय उपाध्यक्ष ने कहा, झामुमो नेता को एक शब्द पर मिर्ची लग गई, इसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, मैं कैसे दोषी हो सकता हूँ। साथ ही उन्होंने कहा कि देश के प्रधानमंत्री को घूम घूम कर चोर कहना यदि संसदीय है तो उन्होंने किसी को चोट्टा कह दिया तो यह असंसदीय कैसे हो गया। झारखंड की hemant Soren सरकार पर विधायकों को आवास आवंटन के मामले में भेदभाव करने का आरोप लगा है। मामला हाई कोर्ट में दो जजों की खंडपीठ के पास पहुँच गया है और कोर्ट ने झारखंड सरकार को नोटिस जारी किया है। पीठ ने भारतीय जनता पार्टी के विधायक नवीन जायसवाल की याचिका पर राज्य सरकार से पूछा है कि विभिन्न दलों के विधायकों को आवास आवंटन में भेदभाव क्यों किया जा रहा है। केंद्रीय मंत्री और झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा है कि hemant Soren ने दुमका की जनता को बेइज्जत किया था। यहाँ के लोगों के पास अपना सम्मान बचाने और वापस पाने का मौका आ गया है। दुमका विधानसभा उपचुनाव में भाजपा प्रत्याशी डॉक्टर लुइस मरांडी के पक्ष में मतदान कर झारखंड मुक्ति मोर्चा के प्रत्याशी को पराजित करे और अपना खोया सम्मान वापस ले। बिहार चुनाव को लेकर चतरा, पलामू, गढ़वा में जुटे नक्सली। बिहार में चुनाव को लेकर झारखंड में भी पुलिस एहतियात बरत रही है, लेकिन बिहार के सीमावर्ती इलाकों में माओवादी संगठन की दबिश ने चुनाव के पूर्व वारदात की आशंका को प्रबल बना दिया है। वर्तमान में चतरा, पलामू और गढ़वा से जुड़े सीमावर्ती इलाकों में माओवादी दस्ता कैंप कर रहा है। रांची में बाल मित्र थाना का उद्घाटन। राजधानी रांची के कोतवाली थाना परिसर में बाल मित्र थाना का उद्घाटन किया गया। एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने इसका उद्घाटन किया। बचपन बचाओ आंदोलन और रांची पुलिस के सहयोग से बाल मित्र थाना की शुरुआत की गई है। इस थाने में जुर्म के रास्ते पर जाने वाले बच्चों को काउंसलिंग होगी। संताली भाषा को राज्य भाषा का दर्जा देने पर नियमानुसार कार्रवाई करे झारखंड सरकार। राज्यपाल। झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने हिंदी के साथ संताली भाषा को भी झारखंड की प्रथम राजभाषा का दर्जा देने को लेकर नियमानुसार कार्रवाई करने के निर्देश राज्य सरकार को दिया है। राज्यपाल के निर्देश पर उनके प्रधान सचिव शैलेश कुमार सिंह ने आदिवासी सेंगेल अभियान की मांग पर नियमानुसार कार्रवाई करने को लेकर मुख्य सचिव को पत्र लिखा है।
दसवीं और बारहवीं के मार्कशीट पर अब फेल व कंपार्टमेंटल नहीं लिखा जाएगा। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई अब दसवीं और बारहवीं के मार्कशीट पर फेल और कंपार्टमेंटल नहीं लिखेगा, बल्कि इसकी जगह एसेंशियल रिपीट लिखा जाएगा। सत्र 2020 के रिजल्ट में अंक पत्र के बदलाव को बोर्ड ने प्रयोग के तौर पर मंजूरी दी थी, मगर अभिभावकों और बच्चों का सकारात्मक रुझान देखकर अब इसे अस्थायी रूप से लागू कर दिया है। जेपीएससी के अध्यक्ष पद पर नियुक्ति संबंधित प्रस्ताव को सीएम ने दी स्वीकृति। झारखंड लोक सेवा आयोग में अध्यक्ष के रिक्त पद पर नियुक्ति की कार्रवाई प्रारंभ करने से संबंधित प्रस्ताव को मुख्यमंत्री hemant Soren ने स्वीकृति दे दी है। गौरतलब है कि आयोग में एक अध्यक्ष समेत सदस्य के चार पद स्वीकृत हैं। अध्यक्ष सुधीर त्रिपाठी का कार्यकाल 26 सितंबर को समाप्त हो चुका है। इसके बाद से यह पद रिक्त हैं। सेल्फी आवर में अढ़ाई लाख लोगों ने मास्क के साथ ली सेल्फी। रांची जिला प्रशासन द्वारा पूर्व निर्धारित जागरूकता कार्यक्रम एक घंटे में एक लाख सेल्फी महाअभियान चलाया गया। इस महाअभियान में रांची वासियों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। साथ ही लोगों ने अपने social media handle Twitter, Facebook, Instagram सहित व्हाट्सएप के जरिए सेल्फी शेयर करते हुए एक ही अंदाज में लिखा, हैशटैग रांची विद मास्क। इस कार्यक्रम में एक घंटा के तहत एक लाख सेल्फी का लक्ष्य रखा गया था, लेकिन सेल्फी लेने वालों की संख्या इस लक्ष्य से बहुत आगे निकल गई। गिरिडीह प्रशासन ने फ्लैग मार्च कर पंडालों में भीड़ नहीं लगाने की अपील की। गुरुवार को गिरिडीह प्रशासन की ओर से शहरी क्षेत्र में फ्लैग मार्च कर लोगों से पूजा पंडालों के समीप भीड़ नहीं लगाने की अपील की गई। फ्लैग मार्च में डीसी राहुल सिन्हा, सदर एसडीएम समेत कई जवान, आईआरबी, जिला पुलिस बल के काफी जवान सम्मिलित थे। बड़ा चौक से निकलकर प्रशासन का फ्लैग मार्च इस दौरान शहर के चौक चौराहे से गुजरते हुए कई पूजा पंडाल और दुर्गा मंडपों तक पहुंचा। पलामू में 15 नवंबर तक चलेगा जन जागरूकता अभियान। कोरोना वायरस की रोकथाम एवं बचाव को लेकर पलामू जिला में जन जागरूकता अभियान चलाया जाना है। वर्तमान में यह अभियान 15 नवंबर तक चलेगा। इसके माध्यम से जिला प्रशासन द्वारा विशेष कार्य योजना तैयार की गई है। बता दें कि अभियान के तहत जिला मुख्यालय, प्रखंड मुख्यालय, पंचायत भवन में जागरूकता संबंधित होर्डिंग लगाए जाएंगे। बसंत सोरेन का नामांकन रद्द करने की मांग बीजेपी। भारतीय जनता पार्टी ने दुमका उपचुनाव में झारखंड मुक्ति मोर्चा के प्रत्याशी बसंत सोरेन का नामांकन रद्द करने की मांग की है। मुख्य विपक्षी दल ने सत्तारूढ़ दल के उम्मीदवार एवं मुख्यमंत्री hemant Soren के छोटे भाई पर तथ्य छुपाकर नामांकन दाखिल करने का आरोप लगाया है। भाजपा ने बसंत सोरेन पर शपथ पत्र के माध्यम से गलत जानकारी देने के संबंध में मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी, मुख्य चुनाव आयुक्त, दुमका के उपायुक्त और दुमका के अनुमंडल पदाधिकारी के पास शिकायत दर्ज कराई है।
विद्युत मंत्रालय कटौती आदेश को निरस्त कर राशि लौटाए मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री hemant Soren ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कहा कि मैं झारखंड राज्य की जनता की ओर से आपको साधुवाद देना चाहूंगा कि कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने एवं देश को सुरक्षित रखने में आपने सार्थक प्रयास किए, राज्य सरकारों के साथ मिलकर इसे नियंत्रित किया। मुख्यमंत्री hemant Soren ने प्रधानमंत्री को लिखे पत्र के माध्यम से कहा कि मैं आपका ध्यान विद्युत मंत्रालय भारत सरकार के उस निर्णय की ओर आकृष्ट करना चाहूंगा जिसके द्वारा राज्य सरकार के आरबीआई में संधारित राजकीय कोष से चौदह सौ सत्रह करोड़ की कटौती कर ली गई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर अवश्य करें। साथ ही साथ आप हमें अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.